Hello everyone, welcome to my channel all about biology and this is Jyoti Verma. और आज हम लोग बात करने वाले हैं anomalous secondary growth in plants के बारे में। सो, जैसा कि आपको पता है कि बहुत सारे ऐसे प्लांट्स होते हैं जिनमें एक नॉर्मल स्टीलर अरेंजमेंट होता है, एक नॉर्मल स्टीलर स्ट्रक्चर होता है, यानी कि उनमें जो जाइलम, फ्लोएम, कैम्बियम होते हैं वो सब नॉर्मल सिचुएशंस में प्रेजेंट होते हैं। लेकिन बहुत सारे प्लांट्स ऐसे होते हैं जिनमें आपको एक अनयूजुअल स्ट्रक्चर देखने को मिलता है और इस अनयूजुअल स्ट्रक्चर को हम एनोमेलस भी कह सकते हैं क्योंकि उस स्ट्रक्चर में बहुत सारी एनोमलीज या एबनॉर्मेलिटीज़ होती हैं और इस टाइप की जो ग्रोथ होती है स्टेम और रूट की उसे हम anomalous secondary growth कहते हैं। यानी बहुत से ऐसे प्लांट्स होते हैं जिनके स्टेम और रूट में आपको कुछ एबनॉर्मेलिटीज़ देखने को मिलेंगी और इसे ही हम anomalous secondary growth कहते हैं। सो, अब हम बात कर लेते हैं reasons for anomalous secondary growth की या फिर एनोमलीज ऑफ secondary growth भी हम यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। सो बेसिकली ज़्यादातर केसेस में जो anomalous secondary growth होती है यहाँ पर जो एबनॉर्मेलिटीज़ आती हैं वो कैम्बियम की वजह से आती हैं। सो, ये बेसिकली या तो कैम्बियम की अनयूजुअल पोजीशन की वजह से हो सकती हैं या फिर जो नॉर्मल कैम्बियम प्रेजेंट होता है टिश्यूज़ में और वहाँ पर अचानक से वो एबनॉर्मल बिहेवियर शो करने लगता है तो उस केसेस में भी एबनॉर्मल secondary growth या anomalous secondary growth देखने को मिल सकती है। इसके अलावा कुछ प्लांट्स में कैम्बियम की रिंग बनती ही चली जाती है, एक कैम्बियम की रिंग बनी वो इनएक्टिव हो गई, उसके बाद उसके बाहर दूसरी कैम्बियम की रिंग बन गई, सो वहाँ पर भी आपको anomalous secondary growth देखने को मिलेगी। इसके अलावा एक्स्ट्रा स्टीलर कैम्बियम भी होता है, स्टील के बाहर जो कैम्बियम बनता है उसे हम एक्स्ट्रा स्टीलर कैम्बियम कहते हैं। इसकी वजह से भी कभी-कभी anomalous secondary growth देखने को मिलती है। इसके अलावा इंटरजाइलरी फ्लोएम और इंट्राजाइलरी फ्लोएम के बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। इसके अलावा absence of vessels in the xylem, ये भी anomalous secondary growth का एक रीज़न है। Scattered vascular bundle in the dicot stem, आपको डाइकॉट स्टेम में स्कैटर्ड वस्कुलर बंडल्स देखने को मिल सकते हैं जो कि बिल्कुल ही अपोजिट सिचुएशन है। Presence of medullary bundles, presence of cortical bundles, इसके अलावा secondary growth इन मोनोकॉट्स। इन सारे केसेस को हम आज यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। सो, हम बात कर लेते हैं हमारे फर्स्ट पॉइंट की जो कि है एनोमेलस पोजीशन ऑफ कैम्बियम। यहाँ पर एग्जाम्पल हम स्टेम का ले रहे हैं और ये सिचुएशन आपको सर्जेनिया और बहूनिया में देखने को मिलेगी। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं सर्जेनिया की। सर्जेनिया के केस में जो कैम्बियम है वो आपको सेपरेट स्ट्रिप्स में दिखाई देगा और जैसे ही secondary growth स्टार्ट होगी हर कैम्बियल स्ट्रिप अपना अपना इंटायर रिंग बना लेगी और बेसिकली वो अपने आप को सेपरेट कर लेगी और जो कैम्बियल स्ट्रिप्स हैं वो सेकेंडरी जाइलम कट करेगी अंदर की तरफ और सेकेंडरी फ्लोएम कट करेगी बाहर की तरफ।
तो यहाँ पर आपको सर्जीनिया का जो स्टेम का टीएस होगा उसमें आपको बहुत सारे वस्कुलर बंडल्स अलग-अलग दिखाई देंगे, क्योंकि यहाँ पर कैम्बियल स्ट्रिप्स प्रेजेंट है और सारी कैम्बियल स्ट्रिप्स अपना अपना सेकेंडरी जाइलम और सेकेंडरी फ्लोएम कट कर रही हैं। सो बेसिकली यहाँ पर होगा क्या, जो ओल्ड स्टेम होगी उसमें आपको जो अलग-अलग बंडल दिखेंगे, हर बंडल का अपना खुद का पेरिडर्म होगा और यहाँ पर आपको सर्जेनिया के स्टेम के टीएस में बहुत सारे बंडल्स देखने को मिलेंगे, क्योंकि यहाँ पर अलग-अलग कैम्बियल स्ट्रिप्स प्रेजेंट थी। इसके अलावा हम बात कर लेते हैं बहूनिया लैंग्सडोरीफियाना की। यहाँ पर जो स्टेम है वो भी आपको कुछ कुछ सर्जेनिया जैसी ही दिखाई देगी, क्योंकि यहाँ पर जो कैम्बियम था वो भी टूट कर स्ट्रिप्स के फॉर्म में आ गया है और इस केस में जो पैरेन्काइमा है जाइलम में और फ्लोएम में है उसका कंटेंट बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाएगा। यहाँ पर पैरेन्काइमा का कंटेंट बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाएगा कैम्बियम की, अ, डिवीजन की वजह से, जिसकी वजह से जो पहले बने ओरिजिनल टिश्यूज़ थे वो रप्चर हो जाएंगे और जो कैम्बियम शीट बनी थी वो भी रप्चर हो जाएगी। तो यहाँ पर पैरेन्काइमा का कंटेंट आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा बहूनिया के केस में। सो, अब हम बात कर लेते हैं हमारी सेकेंड सिचुएशन की, जो कि है abnormal behaviour of normal cambium. यहाँ पर क्या होता है, जो नॉर्मल कैम्बियम जाइलम और फ्लोएम के बीच में प्रेजेंट होता है वो कभी-कभी इर्रेगुलर बिहेवियर शो करने लगता है और ये क्या करता है कि कुछ-कुछ पोर्शंस पर ये ज़्यादा जाइलम कट करने लगेगा फ्लोएम के कंपैरिजन में और कुछ-कुछ जगहों पर ये ज़्यादा फ्लोएम कट करने लगेगा जाइलम के कंपैरिजन में, जिसकी वजह से आपको ऊपर नीचे का पोर्शन दिखाई देगा। कुछ पोर्शंस में जाइलम ज़्यादा कंटेंट में होगा, कुछ पोर्शंस में फ्लोएम ज़्यादा कंटेंट में होगा। तो इस तरह की सिचुएशन आपको देखने को मिलेगी। और एग्जाम्पल की अगर हम यहाँ पर बात करें तो एग्जाम्पल यहाँ पर है presence of phloem wedges in the xylem of Bignonia stem, यानी कि बिग्नोनिया के स्टेम में आपको जो फ्लोएम वेजेस देखने को मिलते हैं यू शेप्ड, वो abnormal behaviour of normal cambium की वजह से होते हैं। सो, यहाँ पर जो आप टीएस देख रहे हैं ये टीएस ऑफ बिग्नोनिया स्टेम है और इसमें आपको जो anomalous secondary growth देखने को मिलती है वो इस कैम्बियम की वजह से देखने को मिलती है। ये जो नॉर्मल कैम्बियम है जो कि जाइलम और फ्लोएम के बीच में प्रेजेंट है, ये एबनॉर्मल एक्टिविटी शो करता है और ये कहीं कहीं पर ज़्यादा फ्लोएम कट करता है और कहीं कहीं पर ज़्यादा जाइलम कट करता है, जिसकी वजह से आपको कुछ इस टाइप का स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा। कहीं कहीं पर जाइलम का कंटेंट ज़्यादा है और कहीं कहीं पर फ्लोएम का कंटेंट ज़्यादा है। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर जो बिग्नोनिया का स्टेम है उसमें आपको फ्लोएम वेजेस देखने को मिलेंगे, यानी यू शेप्ड स्ट्रक्चर आपको फ्लोएम का देखने को मिलेगा जिसमें कि स्क्लेरेन्काइमेटस बैंड प्रेजेंट होते हैं। तो ये यहाँ पर anomalous secondary growth है बिग्नोनिया की स्टेम में, क्योंकि यहाँ पर जो नॉर्मल कैम्बियम था वो इरेगुलर एक्टिविटी यहाँ पर शो कर रहा है, एबनॉर्मल एक्टिविटी शो कर रहा है, इसकी वजह से यहाँ पर anomalous secondary growth देखने को मिलती है।
सो, यहाँ पर जो आप स्टेम का टीएस देख रहे हैं वो है बिग्नोनिया की स्टेम का टीएस और ये भी anomalous secondary growth का एक एग्जाम्पल है क्योंकि यहाँ पर ये जो नॉर्मल कैम्बियम होता है ये एबनॉर्मल एक्टिविटी शो करने लगता है। ये बेसिकली क्या करता है, कुछ समय के लिए ये ज़्यादा फ्लोएम कट करने लगता है बाहर की तरफ और कम जाइलम कट करता है अंदर की तरफ, जिसकी वजह से कुछ आपको यू शेप्ड फ्लोएम वेजेस यहाँ पर देखने को मिलेंगे जिसमें कि स्क्लेरेनकाइमेटस बार्स भी प्रेजेंट होते हैं। तो यहाँ पर बेसिकली बिग्नोनिया के केस में आपको anomalous secondary growth देखने को मिल रही है क्योंकि यहाँ पर normal cambium is showing abnormal behaviour. अब हम बात कर लेते हैं हमारे सेकेंड एग्जाम्पल की जो कि abnormal behaviour of normal cambium का है और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा presence of fissured xylem in the case of Aristolochia. यहाँ पर बेसिकली क्या है, जो नॉर्मल कैम्बियम है वो एबनॉर्मल बिहेवियर इस तरीके से शो करता है कि कैम्बियम क्या करता है, सिर्फ पैरेन्काइमा सेल्स ही बनाता है बाहर की तरफ भी और अंदर की तरफ भी, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा अमाउंट में पैरेन्काइमा आपको यहाँ पर एरिस्टोलोकिया के केस में देखने को मिलेगी। और यहाँ पर जो जाइलम है वो आपको अलग-अलग पैचेस में फिशर्ड जाइलम देखने को मिलेगा और ओल्ड स्टेम्स के केस में आपको ये कंडीशन देखने को मिलेगी। यहाँ पर सबसे पहले क्या होता है, जो फ्लोएम वेजेस थे वो बने थे, उसके बाद जो जाइलम के स्ट्रैंड थे वो फिशर्ड हो गए क्योंकि यहाँ पर जो पैरेन्काइमा का कंटेंट था वो बहुत ज़्यादा हो गया। पिथ का कंटेंट और पैरेन्काइमा का कंटेंट ओल्ड स्टेम्स के केस में बहुत ज़्यादा हो गया क्योंकि यहाँ पर कैम्बियम एबनॉर्मल बिहेवियर शो कर रहा है, इसलिए आपको एरिस्टोलोकिया के केस में फिशर्ड जाइलम देखने को मिलेगा। अब हम बात कर लेते हैं हमारे थर्ड केस की जो कि है successive rings of vascular cambium. यहाँ पर क्या है, कुछ plants में क्या होता है, न्यू कैम्बियम रिंग का फॉर्मेशन होता है एक सक्सेसिव मैनर में, यानी एक कैम्बियम रिंग बनी वो इनएक्टिव हुई, उसके बाद उसके बाहर दूसरी कैम्बियम रिंग बनी, फिर वो कुछ समय तक चली, उसके बाद वो भी इनएक्टिव हो गई, उसके बाद फिर बाहर की ओर फिर से एक कैम्बियम रिंग बनी। तो इस तरीके से सक्सेसिव मैनर में कैम्बियम की रिंग बनती चली जाती है प्रीवियस रिंग के बाहर की ओर। तो इस टाइप के सिचुएशन में भी आपको एबनॉर्मल या anomalous secondary growth देखने को मिल सकती है। सो कैम्बियम की अगर हम बात करें तो यहाँ पर कैम्बियम किस तरीके से एबनॉर्मली फंक्शन कर रहा है उसको हम देख लेते हैं। बेसिकली कैम्बियम यहाँ पर क्या करता है, ये सेकेंडरी फ्लोएम को और पैरेन्काइमा को बाहर की तरफ बनाता है और सेकेंडरी जाइलम को और पैरेन्काइमा के साथ साथ कंजक्टिव टिश्यू को अंदर की तरफ यानी कि पिथ की तरफ बनाता है। और क्या होता है, ये कैम्बियम कुछ समय के बाद इनएक्टिव हो जाता है और इसके बाहर दूसरी कैम्बियम रिंग का फॉर्मेशन होता है और वो भी इसी तरीके से डिवाइड करती है। तो इस तरीके से एक के बाद एक सक्सेसिव रिंग बन जाती है जिसकी वजह से आपको वस्कुलर बंडल्स भी यहाँ पर रिंग के फॉर्म में देखने को मिलेंगे जो कि पैरेन्काइमा में एम्बेडेड होंगे। तो ये भी एक तरीके का anomalous secondary growth या एनोमेलस स्ट्रक्चर शो करते हैं क्योंकि यहाँ पर कैम्बियम की रिंग्स बनती चली जाती हैं।
एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो इस केस में जो एग्जाम्पल्स हैं वो है बोरहैविया, बोगनविलिया और मीराबिलिस का। यानी कि बोरहैविया, बोगनविलिया और मीराबिलिस में आपको anomalous secondary growth देखने को मिलेगी और यहाँ पर आपको सक्सेसिव रिंग्स दिखाई देंगी, वस्कुलर बंडल्स रिंग्स के फॉर्म में प्रेजेंट होंगे, क्योंकि यहाँ पर एक के बाद एक कैम्बियल रिंग का फॉर्मेशन होता रहता है। सो, यहाँ पर जो हमारे पास एग्जाम्पल है वो है टी एस ऑफ बोरहैविया स्टेम का। और जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं आपको वस्कुलर बंडल की रिंग्स दिखाई दे रही होंगी, तीन रिंग्स यहाँ पर प्रेजेंट है। एक ये वाली है रिंग जो आपको बाहर की तरफ दिखाई दे रही है जिसमें बहुत सारे वस्कुलर बंडल्स प्रेजेंट हैं। उसके बाद आपको ये वाली रिंग दिखाई दे रही है जिसमें आपको कुछ वस्कुलर बंडल्स दिखाई दे रहे हैं, लगभग छः वस्कुलर बंडल्स यहाँ पर प्रेजेंट है और सेंटर में आपको दो वस्कुलर बंडल्स दिखाई दे रहे हैं। तो यहाँ पर तीन रिंग्स प्रेजेंट हैं और जो आउटर रिंग है उसमें आपको लगभग पंद्रह से बीस वस्कुलर बंडल्स देखने को मिलेंगे। मिडल रिंग में आपको छः से चौदह वस्कुलर बंडल्स देखने को मिल सकते हैं, इन्हें हम मेडुलरी बंडल भी कहते हैं। इसके अलावा सेंटर में आपको दो वस्कुलर बंडल देखने को मिल रहे हैं, इन्हें भी हम मेडुलरी बंडल ही कहते हैं। और ये जो मेडुलरी बंडल होते हैं इनका प्रोटोजाइलम एक दूसरे की तरफ फेस कर रहा होता है, यानी आमने सामने होता है। तो यहाँ पर आपको वस्कुलर बंडल्स की तीन रिंग देखने को मिलेगी, क्योंकि यहाँ पर जो कैम्बियम है वो इस तरीके से फंक्शन करता है, जिसकी वजह से यहाँ पर आपको वस्कुलर बंडल्स की तीन रिंग देखने को मिलेगी बोरहैविया स्टेम के केस में। सो, यहाँ पर आप देख सकते हैं बोरहैविया के स्टेम का टीएस, ये क्लोजर व्यू है और यहाँ पर आपको ये कैम्बियम दिखाई दे रहा है। इस कैम्बियम की एक्टिविटी की वजह से ही यहाँ पर रिंग्स का फॉर्मेशन हुआ है। तो बेसिकली आपको बाहर की तरफ एक रिंग दिखाई दे रही है जो कि जिसमें कि ज़्यादा अमाउंट में वस्कुलर बंडल्स प्रेजेंट है। ये कैम्बियम क्या करता है, ये कैम्बियम सेकेंडरी फ्लोएम और पैरेन्काइमा बाहर की तरफ बनाता है और सेकेंडरी जाइलम और कंजक्टिव टिश्यू ये बनाता है अंदर की तरफ। तो इस तरीके से कैम्बियम वर्क करता है। और इसके बाद आपको एक और रिंग दिखाई देगी वस्कुलर बंडल्स की जिनमें नंबर कम होगा और सेंटर में आपको भी मेडुलरी बंडल्स दिखाई देंगे दो, जिनके प्रोटोजाइलम एक दूसरे को फेस कर रहे होंगे। तो इस तरीके से आपको बोरहैविया के केस में भी anomalous secondary growth देखने को मिलेगी। नेक्स्ट एग्जाम्पल हमारे पास है मीराबिलिस स्टेम के टीएस का और यहाँ पर भी आपको सक्सेसिव रिंग्स दिखाई देंगी वस्कुलर बंडल्स की, क्योंकि यहाँ पर भी कैम्बियम की फंक्शनिंग की वजह से इस टाइप का अरेंजमेंट आपको देखने को मिलेगा। वस्कुलर बंडल्स की एक रिंग बाहर की तरफ है जिसमें नंबर ज़्यादा है, उसके बाद एक रिंग अंदर की तरफ है और सेंटर में भी एक रिंग है। तो इस तरीके से मीराबिलिस स्टेम के केस में भी आपको anomalous secondary growth देखने को मिलती है। सो, ये हमारा है मीराबिलिस स्टेम का टीएस। यहाँ पर भी आपको तीन रिंग्स दिखाई देंगी वस्कुलर बंडल्स की, जो कि कैम्बियम की एक्टिविटी की वजह से बनी है और यहाँ पर भी anomalous secondary growth आपको देखने को मिलेगी। इसे डिटेल में भी हम सेपरेट वीडियो में डिस्कस करेंगे।
अब हम बात कर लेते हैं हमारे फोर्थ पॉइंट की, जो कि है एक्स्ट्रा स्टीलर कैम्बियम, यानी कि ऐसा कैम्बियम जो कि स्टील के बाहर बनता हो। तो यहाँ पर the first cambial ring that arises outside the vascular bundle from the pericycle region is called as extra stelar cambium, यानी कि पेरिसाइकल रीजन से जो कैम्बियम का फॉर्मेशन होता है, पहले कैम्बियम रिंग का फॉर्मेशन होता है, उसे हम एक्स्ट्रा स्टीलर कैम्बियम कहते हैं। और ये एक्स्ट्रा स्टीलर कैम्बियम भी कभी-कभी anomalous secondary growth शो करता है। एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो एमारैंथस के केस में आपको ये देखने को मिलेगा। सो नेक्स्ट एनोमली हमारी है फॉर्मेशन ऑफ इंटरजाइलरी फ्लोएम और इंक्लूडेड फ्लोएम। बेसिकली इंटरजाइलरी फ्लोएम और इंक्लूडेड फ्लोएम होता क्या है, ये कैम्बियम की एबनॉर्मल एक्टिविटी की वजह से बनता है। और ये बनता कहाँ पर है, आपको बेसिकली सेकेंडरी जाइलम में फ्लोएम के सेल्स का ग्रुप दिखाई देगा पैचेस के फॉर्म में, तो उस फ्लोएम को हम इंक्लूडेड फ्लोएम या इंटरजाइलरी फ्लोएम भी कहते हैं। अभी हम आपको दिखाएंगे भी। एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो एग्जाम्पल इसका है सैल्वाडोरा का स्टेम और लेप्टाडीनिया का स्टेम। सो, अब हम बात कर लेते हैं एग्जाम्पल की। एग्जाम्पल यहाँ पर हमारे पास है टी एस ऑफ सैल्वाडोरा स्टेम का। ये सैल्वाडोरा स्टेम का डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन है और यहाँ पर जो मेन पॉइंट जो हमें देखना है वो है इंटरजाइलरी और इंक्लूडेड फ्लोएम का। तो ये इंटरजाइलरी और इंक्लूडेड फ्लोएम है जो कि आपको पैचेस के फॉर्म में दिखाई देगा सेकेंडरी जाइलम के साथ। ओके, तो ये जो बेसिकली रेड पोर्शन है ये आपका सेकेंडरी जाइलम है और सेकेंडरी जाइलम के साथ ही पैचेस के फॉर्म में आपको जब फ्लोएम दिखाई देने लगे तो उस फ्लोएम को हम इंटरजाइलरी या इंक्लूडेड फ्लोएम के नाम से जानते हैं। और ये बेसिकली एबनॉर्मल एक्टिविटी की वजह से होता है, कैम्बियम की एबनॉर्मल एक्टिविटी की वजह से। और इस टाइप का जो फ्लोएम है ये आपको anomalous secondary growth का एक एग्जाम्पल है। सो सैल्वाडोरा हमारा एक anomalous secondary growth का एग्जाम्पल है जिसमें आपको इंटरजाइलरी या इंक्लूडेड फ्लोएम देखने को मिलेगा। ये देखिए, ये हमारा सैल्वाडोरा स्टेम का टीएस है, क्लोजर व्यू है। और यहाँ पर अगर आप देखें तो ये हमारा पूरा जो रेड पोर्शन है ये हमारा सेकेंडरी जाइलम का पोर्शन है और सेकेंडरी जाइलम में आपको पैचेस के फॉर्म में फ्लोएम देखने को मिल रहे हैं, ग्रुप्स फ्लोएम के देखने को मिल रहे हैं अलग-अलग जगह पर। और इस फ्लोएम को हम कहते हैं इंटरजाइलरी फ्लोएम या फिर इंक्लूडेड फ्लोएम। सो सैल्वाडोरा में आपको anomalous secondary growth कुछ इस टाइप की देखने को मिलेगी क्योंकि यहाँ पर इंटरजाइलरी फ्लोएम प्रेजेंट होता है। ये हमारा नेक्स्ट एग्जाम्पल है इंटरजाइलरी फ्लोएम का। यहाँ पर लेप्टाडीनिया का स्टेम है ये, और इसमें आपको बहुत खास बात है कि इसमें आपको इंटरजाइलरी और इंक्लूडेड फ्लोएम, इसके साथ साथ आपको इसमें इंट्राजाइलरी और इंटरनल फ्लोएम भी देखने को मिलेगा।
अभी हम इंट्राजाइलरी फ्लोएम को भी डिस्कस करेंगे, लेकिन अभी फ़िलहाल के लिए हम इंटरजाइलरी फ्लोएम को देख लेते हैं। यहाँ पर ये देखिए, ये जो पूरा पोर्शन है ये आपका सेकेंडरी जाइलम का है और सेकेंडरी जाइलम के पोर्शन में आपको ये जो पैचेस के फॉर्म में दिखाई दे रहे हैं ब्लू ब्लू, ये हमारे हैं इंटरजाइलरी और इंक्लूडेड फ्लोएम। तो ये भी लेप्टाडीनिया के स्टेम में आपको देखने को मिलेंगे। सो ये देखिए, ये हमारा लेप्टाडीनिया के स्टेम का क्लोजर व्यू है और यहाँ पर ये जो पूरा पोर्शन है ये सेकेंडरी जाइलम का है, जिसमें आपको फ्लोएम के पैचेस दिखाई दे रहे हैं। इनको ही हम इंटरजाइलरी या इंक्लूडेड फ्लोएम के नाम से जानते हैं और इस तरीके से आपको लेप्टाडीनिया में anomalous secondary growth देखने को मिलेगी, क्योंकि यहाँ पर इंटरजाइलरी और इंट्राजाइलरी दोनों ही टाइप के फ्लोएम प्रेजेंट होते हैं। अब हम बात कर लेते हैं हमारी नेक्स्ट एबनॉर्मेलिटी या एनोमली की। तो ये बेसिकली है formation of intraxylary phloem. Intraxylary phloem को हम इंटरनल फ्लोएम या मेडुलरी फ्लोएम के नाम से भी जानते हैं। ये बेसिकली आपको दिखाई देगा या तो छोटे-छोटे बैंड्स या स्ट्रैंड्स के फॉर्म में, या फिर आपको एक कंटिन्यूअस बैंड भी दिखाई दे सकता है पिथ के अराउंड। तो ये बेसिकली इंटरनल फ्लोएम आपको कहाँ दिखाई देगा, पिथ के आसपास दिखाई देगा। या तो ये पैचेस में होगा या फिर ये एक कंटिन्यूअस बैंड के फॉर्म में आपको देखने को मिलेगा। सो, ये जो इंटरनल फ्लोएम है ये बेसिकली एक्सटर्नल जो प्राइमरी फ्लोएम होता है, यानी जो सबसे पहले फ्लोएम बना हुआ होता है उसके बाद इसका डेवलपमेंट होता है। और यहाँ पर the bundles are treated as bicollateral. जो बंडल्स होते हैं उनको हम बाइकोलेटरल ट्रीट करते हैं, क्योंकि बाइकोलेटरल वस्कुलर बंडल वो होते हैं जिनमें जाइलम दोनों तरफ से फ्लोएम से सराउंडेड होता है। तो यहाँ पर इंट्राजाइलरी फ्लोएम के केस में भी ऐसा ही होता है, क्योंकि बाहर की तरफ आपका प्राइमरी फ्लोएम प्रेजेंट होगा और अंदर की तरफ यानी पिथ रीजन में आपका इंटरनल फ्लोएम प्रेजेंट होगा। तो इस टाइप के बंडल्स को जनरली बाइकोलेटरल कंसीडर किया जाता है। The internal phloem is found in many dicot families like Asclepiadaceae, Convolvulaceae, Puniaceae, Solanaceae, Apocynaceae and Cucurbitaceae. इतनी फैमिलीज में आपको इंट्राजाइलरी फ्लोएम देखने को मिल सकता है। एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो एग्जाम्पल हमारे पास है लेप्टाडीनिया का, जिसमें आपको तीन टाइप के फ्लोएम दिखाई देंगे। एक नॉर्मल फ्लोएम, दूसरा इंटरजाइलरी फ्लोएम जिसको अभी हमने पहले डिस्कस किया, यानी इंटरजाइलरी फ्लोएम जो कि सेकेंडरी जाइलम के साथ पैचेस के फॉर्म में दिखाई देता है, और तीसरा इंट्राजाइलरी फ्लोएम जो कि पिथ के अराउंड दिखाई देता है, जिसकी वजह से वस्कुलर बंडल्स को बाइकोलेटरल कंसीडर किया जाता है। सो, ये बेसिकली है हमारा लेप्टाडीनिया का स्टेम, जिसमें आपको इंट्राजाइलरी या इंटरनल फ्लोएम देखने को मिलेगा। तो ये जो फ्लोएम होता है ये आपको यहाँ पर दिखाई देगा पिथ के पास। पिथ के पास आपको यहाँ पर अलग-अलग पैचेस के फॉर्म में इंट्राजाइलरी या इंटरनल फ्लोएम दिखाई देगा। इसके साथ-साथ लेप्टाडीनिया में इंटरजाइलरी और इंक्लूडेड फ्लोएम भी प्रेजेंट होता है, जिसकी बात अभी हम पहले कर भी चुके हैं।
और इन वस्कुलर बंडल्स को बाइकोलेटरल इसलिए कंसिडर किया जाता है क्योंकि बेसिकली जाइलम बीच में प्रेजेंट है और फ्लोएम यहाँ नीचे की तरफ भी प्रेजेंट है और इसके साथ साथ प्राइमरी फ्लोएम ऊपर की तरफ प्रेजेंट होता है। तो दोनों तरफ से फ्लोएम यहाँ पर सराउंड कर रहा है जाइलम वाले पोर्शन को, इसलिए इन वस्कुलर बंडल्स को बाइकोलेटरल कंसिडर किया जाता है। अब हम बात कर लेते हैं हमारी नेक्स्ट एबनॉर्मेलिटी या एनोमली की, जो कि है absence of vessels in the xylem. So कुछ जेनरा में वेसल्स जो होते हैं जाइलम में वो भी एब्सेंट होते हैं, जैसे कि ड्राइमिस में, जाइगोजियम में, टेट्रासेंट्रॉन में और कुछ एक्वेटिक्स में जैसे कि सिरेटोफिलम और हाइड्रिला के केस में भी आपको वेसल्स देखने को नहीं मिलेंगे जाइलम के केस में। तो यहाँ पर भी anomalous secondary growth देखने को मिलती है। इसके अलावा नेक्स्ट एबनॉर्मेलिटी हमारी है scattered vascular bundles in dicots. Dicots में नॉर्मली आपको जो वस्कुलर बंडल देखने को मिलते हैं वो रिंग के फॉर्म में देखने को मिलते हैं, लेकिन जब आपको वस्कुलर बंडल्स स्कैटर्ड फॉर्म में देखने को मिले तो ये भी एक तरीके की एबनॉर्मेलिटी है और ये भी एक तरीके का एनोमेलस ग्रोथ है। So the presence of vascular bundles in a ring is a normal feature of dicot stem. However, in several members of various families of dicots, the vascular bundles are found to be scattered condition in the stem. Examples की अगर हम बात करें तो है पेप्रोमिया, निम्फिया और पेपावर ओरिएंटेल। सो ये बेसिकली मेंबर्स हैं जिनमें कि आपको स्कैटर्ड वस्कुलर बंडल्स देखने को मिल सकते हैं और ये भी एक तरीके का एनोमली शो करते हैं। सो नेक्स्ट हमारी एबनॉर्मेलिटी है प्रेजेंस ऑफ मेडुलरी बंडल्स की, यानी कि ऐसे बंडल्स, वस्कुलर बंडल्स जो कि आपको सेंटर में देखने को मिलते हैं तो उन्हें हम मेडुलरी बंडल्स के नाम से जानते हैं। जैसे कि अभी हमने देखा भी एमरांथस के केस में, बोरहैविया में, मीराबिलिस में। सो ये बेसिकली आपको इन मेंबर्स में देखने को मिल सकते हैं मेडुलरी बंडल्स। ये देखिए, ये बोरहैविया स्टेम का टीएस है और इसमें आपको जो सेंटर में वस्कुलर बंडल्स दिखाई दे रहे हैं ये सारे वस्कुलर बंडल्स मेडुलरी बंडल्स की कैटेगरी में आते हैं। तो ये बेसिकली हैं हमारे मेडुलरी बंडल्स जो कि आपको बोरहैविया में देखने को मिलेंगे। इसके अलावा मीराबिलिस के स्टेम में भी आपको मेडुलरी बंडल देखने को मिलेंगे। ये जो आप देख रहे हैं सेंटर में, ये प्राइमरी मेडुलरी बंडल है। इसके अलावा ये जो बंडल्स हैं ये भी मेडुलरी बंडल की कैटेगरी में ही आते हैं। इसके अलावा ये देखिए एमरांथस के स्टेम के केस में भी आपको जो सेंटर में बंडल्स दिखाई दे रहे हैं ये सब मेडुलरी बंडल्स की कैटेगरी में आते हैं। ये जो बंडल जो सेंटर में है वो प्राइमरी मेडुलरी बंडल है। इसके अलावा जो मिडल रिंग में है वो भी मेडुलरी बंडल की कैटेगरी में ही आते हैं। सो एमरांथस के केस में भी आपको मेडुलरी बंडल देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट एबनॉर्मेलिटी की अगर हम बात करें तो वो है प्रेजेंस ऑफ कॉर्टिकल बंडल्स। और बेसिकली बहुत सारे डाइकॉट्स में क्या होता है, कॉर्टेक्स के रीजन में आपको वस्कुलर बंडल्स देखने को मिलते हैं। तो ऐसे वस्कुलर बंडल्स को जो कि कॉर्टेक्स में पाए जाते हैं उन्हें हम कॉर्टिकल बंडल्स के नाम से जानते हैं। और एग्जाम्पल इसका बहुत ही फेमस एग्जाम्पल है निक्टैंथस की स्टेम में आपको ये कॉर्टिकल बंडल्स देखने को मिलेंगे। निक्टैंथस के स्टेम को हम डिटेल में सेपरेट वीडियो में डिस्कस करेंगे ताकि आपको और क्लैरिटी आ सके।
सो, ये बेसिकली हमारा निक्टैंथस की स्टेम का टीएस है जिसमें आप देख सकते हैं ये आउटलाइन इसकी स्क्वायर शेप की आउटलाइन है और हर एंड पर एक वस्कुलर बंडल प्रेजेंट है। तो ये जो वस्कुलर बंडल है इसे ही हम कॉर्टिकल वस्कुलर बंडल कहते हैं क्योंकि ये कॉर्टेक्स के रीजन में प्रेजेंट होता है। सो, इस तरीके से आपको निक्टैंथस के केस में anomalous secondary growth देखने को मिलेगी। सो, ये है निक्टैंथस की स्टेम का टीएस। क्लोज व्यू में आप इसको देख सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा हाईलाइटेड व्यू है ये। यहाँ पर आपको सेल्स बिल्कुल क्लियर दिखाई देंगे। बेसिकली निक्टैंथस के स्टेम में जो वस्कुलर बंडल यहाँ एंड की तरफ प्रेजेंट होता है, कॉर्टेक्स रीजन इसको हम कहते हैं, और कॉर्टेक्स रीजन में जो वस्कुलर बंडल प्रेजेंट होता है उसी ही हम कॉर्टिकल वस्कुलर बंडल कहते हैं। तो इसलिए यहाँ पर निक्टैंथस में आपको anomalous secondary growth देखने को मिलेगी क्योंकि यहाँ पर कॉर्टिकल वस्कुलर बंडल प्रेजेंट होते हैं। इसके अलावा इसकी सारी डिटेल्स हम एक सेपरेट वीडियो में डिस्कस करेंगे ताकि आपको सारी चीज़ें और क्लियर हो सके। अब हम बात कर लेते हैं हमारी लास्ट एबनॉर्मेलिटी की, जो कि है secondary growth in monocots. Example यहाँ पर है एलो, अगावे और ड्रेसिना का, और ड्रेसिना के स्टेम को डिटेल में हम सेपरेट वीडियो में डिस्कस करेंगे, बट डायग्राम यहाँ पर देख लेते हैं ताकि आपको क्लैरिटी हो सके। सो मोनोकॉट्स के केस में भी आपको anomalous secondary growth देखने को मिल सकती है, जिसका बहुत ही फेमस एग्जाम्पल है ड्रेसिना का स्टेम। सो, यहाँ पर जो आप डायग्राम देख रहे हैं वो है ड्रेसिना का स्टेम का डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन है, और इसमें आपको बेसिकली प्राइमरी वस्कुलर बंडल देखने को मिलेंगे सेंटर में और सेकेंडरी वस्कुलर बंडल देखने को मिलेंगे बाहर की तरफ। और सेकेंडरी जो वस्कुलर बंडल्स हैं उनमें आपको एक स्पेशल टाइप का अरेंजमेंट देखने को मिलेगा जिसे हम कहते हैं कंसेंट्रिक एम्फीवेसल टाइप अरेंजमेंट। यहाँ पर फ्लोएम का कोर सेंटर में होगा और वो चारों तरफ से जाइलम से सराउंडेड होगा। तो यहाँ पर जो सेकेंडरी वस्कुलर बंडल आप देख रहे हैं उसमें सेंटर में फ्लोएम होगा और चारों तरफ सेकेंडरी जाइलम होगा। तो इस टाइप के अरेंजमेंट में भी आपको ड्रेसिना के केस में anomalous secondary growth देखने को मिलेगी। सो, ये बेसिकली है हमारा ड्रेसिना के स्टेम का सेलुलर डायग्राम, जिसमें कि आपको यहाँ पर सेकेंडरी वस्कुलर बंडल्स दिखाई दे रहे हैं, जिसमें कि कंसेंट्रिक एम्फीवेसल टाइप अरेंजमेंट है, यानी कि यहाँ पर जो कोर है फ्लोएम का वो चारों तरफ से सेकेंडरी जाइलम से सराउंडेड है। तो इस टाइप के अरेंजमेंट को हम एम्फीवेसल टाइप अरेंजमेंट बोलते हैं और इस टाइप की अरेंजमेंट आपको ड्रेसिना के केस में देखने को मिल रही है, इसलिए यहाँ पर anomalous secondary growth है। सो, इस तरीके से हमने हर एक एबनॉर्मेलिटी को स्टेप बाय स्टेप डिस्कस किया कि कितने टाइप्स की अलग-अलग तरीके की एबनॉर्मेलिटी होती हैं और उन सब एबनॉर्मेलिटीज़ के एग्जाम्पल्स को भी हमने देखा। इसके अलावा जितने भी एग्जाम्पल्स हमने आज यहाँ पर डिस्कस किए उनसे रिलेटेड सेपरेट वीडियोस भी हम बनाएंगे ताकि आपको सारी चीज़ें क्लियर हो सके। तो आज के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो चैनल को SCRIBE करिए, लाइक करिए, शेयर करिए। Thank you so much.